Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड्स पढ़ेंगे और ये हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड्स इंग्लिश के सभी सेक्शंस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, चाहे वो बैंकिंग एग्जाम्स हो, चाहे वो इंश्योरेंस एग्जाम्स हो और या फिर वो SSC एग्ज़ाम्स हो, सभी एग्ज़ाम्स में इन वर्ड्स को कॉमनली यूज़ किया जाता है। तो चलिए देखते हैं इन वर्ड्स को। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये फर्स्ट वर्ड है पेरोकियल, इसको हम बोलेंगे P A R O C H I A L, parochial. Parochial का मतलब होता है नैरो माइंडेड अप्रोच। किसी भी व्यक्ति के बारे में, किसी भी सब्जेक्ट के बारे में नैरो माइंडेड अप्रोच को हम बोलते हैं पेरोकियल। ये एक एडजेक्टिव है, ठीक है, और इसको हम नाउन के साथ यूज़ करेंगे, जैसे पेरोकियल अप्रोच या पेरोकियल मेंटेलिटी, तो ये इसका मतलब होगा। ये यहाँ पर एग्जाम्पल सेंटेंस दिए हैं, इनको आप पढ़ सकते हैं और इसका सिनोनिम होगा इंसुलर और प्रोविंशियल। प्रोविंशियल, प्रोविंस का मतलब होता है एक स्टेट या राज्य, तो जो जिस व्यक्ति की सोच अपने राज्य तक ही सीमित है उसको हम बोलेंगे प्रोविंशियल, या इंसुलर भी हम इसको बोलते हैं, ये भी एक अच्छा वर्ड है, इंसुलर और प्रोविंशियल। तो पेरोकियल, इंसुलर और प्रोविंशियल, ये तीनों एक ही वर्ड है और इसके एंटोनिम होंगे liberal, unrestricted, Catholic, eclectic and broad minded. इसमें कैथोलिक वर्ड काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये इसका मतलब होता है लिबरल या ब्रॉड माइंडेड, तो ये इसके एंटोनिम है। तो इस तरीके से पेरोकियल ये वर्ड है, काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको आप याद करें। इस वीडियो के एंड में इन सभी वर्ड्स का मैं आपको रिवीजन भी करवाऊंगा। दूसरा वर्ड है amiss, A M I S S, amiss. इसको हम बोलेंगे एमिस का मतलब होता है कोई भी चीज़ जो सही नहीं है, इनअप्रोप्रिएट है और राइट नहीं है, करेक्ट नहीं है, आउट ऑफ प्लेस है, उसको हम बोलेंगे एमिस। ये भी एक एडजेक्टिव है और इसको हम एडवर्ब की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे यदि आप ये एग्जाम्पल सेंटेंस देखें, there was something amiss about his calculations, उसकी कैलकुलेशंस के बारे में कुछ कुछ गड़बड़ थी, कुछ रॉन्ग था, कुछ इनअप्रोप्रिएट था, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल सेंटेंस है और यहाँ पर आप देख सकते हैं an inspection revealed nothing amiss, मतलब इंस्पेक्शन में कुछ भी गड़बड़ या कुछ भी खराबी या कमी नहीं निकली। और ये तीसरा सेंटेंस है, the prime minister may have constructed his cabinet a little amiss. यहाँ पर एमिस एक एडवर्ब की तरह यूज हुआ है और इसका मतलब है कि प्राइम मिनिस्टर ने अपने कैबिनेट को जो बनाया है वो थोड़ा सा हो सकता है गलत तरीके से बनाया हो, ये इसका मतलब है। और यहाँ पर आप इसके सिनोनिम्स देख सकते हैं, रॉन्ग इसका सिनोनिम है, औरी इसका सिनोनिम है, फॉल्टी या आउट ऑफ ऑर्डर या out of place, improper, unsuitable, ये हैं सारे इसके।
सिनोनिम्स, और इसमें एक इडियम भी है, जैसे यदि आप बोलते हैं कि इट वुडंट गो एमिस या इट वुडंट गो एमिस या इट वुडंट या इट वुडंट कम एमिस, ठीक है, तो इसका मतलब होता है कि वो चीज़ आपकी वेलकम की जाएगी। जैसे आप नीचे एक्सप्लेनेशन इसमें पढ़ सकते हैं, used for saying that something would be welcome, suitable और useful. An apology wouldn't go amiss, मतलब एक एपोलॉजी यदि आप फाइल करते हैं, यदि आप एपोलॉजी देते हैं तो वो फालतू नहीं जाएगी, उसका वेलकम किया जाएगा, वो सूटेबल रहेगी। तो वुडंट गो एमिस का मतलब है कि कोई भी चीज़ जिसका वेलकम किया जाएगा और जो चीज़ सही रहेगी, जिसको करना सही रहेगा, उसको हम बोलते हैं वुडंट गो एमिस। तो एमिस का मतलब होता है इनअप्रोप्रिएट या इनकरेक्ट। अब इसी से मिलता जुलता वर्ड है रीमिस, ये भी काफ़ी बार कई एग्जाम्स में आया है, जिसका मतलब होता है केयरलेस या नेग्लिजेंट या स्लिप शॉर्ट या लैक्स, ठीक है। तो ये है इसके सारे सिनोनिम। लैक्स का मतलब होता है थोड़ा ढीला ढाला, लैक्स। स्लिप शॉर्ट है, नेग्लिजेंट है, केयरलेस है, और इसके लिए एक वर्ड और होता है रैकलेस। रैकलेस का मतलब भी केयरलेस होता है। लैकिंग केयर और अटेंशन टू ड्यूटी, नेग्लिजेंट, ये इसका मीनिंग है। और यहाँ पर ये एग्जाम्पल सेंटेंस हैं इसके। It would be very remiss of me not to pass on that information. यदि मैं इस इंफॉर्मेशन को पास ऑन नहीं करता हूँ, ट्रांसफ़र नहीं करता हूँ, दूसरे व्यक्ति को नहीं देता हूँ, तो ये काफ़ी लापरवाही वाला काम होगा। ये सेंटेंस का मतलब है। और see the second sentence, it would be remiss of me if I did not share with you the vital role God has played in my recovery. तो ब्यूटीफुल सेंटेंसेस, बहुत ही अच्छे सेंटेंसेस हैं, इनको आप देख सकते हैं। और ये है इसका synonym negligent, neglectful, irresponsible, careless, thoughtless. Heed का मतलब भी पे अटेंशन होता है, हीड। तो हीडलेस एक ऐसे व्यक्ति को बोलेंगे जो केयरलेस है, ठीक है। इनअटेंटिव होता हो सकता है, फॉरगेटफुल हो सकता है, लैक एडाइस्कल, ये भी एक अच्छा वर्ड है, लैक एडाइस्कल, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है। और स्लैक का मतलब थोड़ा ढीला होता है, स्लैक, लैक्स और अनमाइंडफुल। तो ये हैं सारे इसके सिनोनिम्स। और इसको आप एडवर्ब की तरह भी यूज़ कर सकते हैं रीमिस को, और इसका नाउन फॉर्म जो होगा वो होगा रीमिसनेस। तो यहाँ पर भी मैंने नीचे एक्सप्लेनेशन दिया है, if we do not address these complexities in the public arena and in way there are specially theoretical grounded, we will be remiss in carrying out our scholarly and civic responsibility. यदि हम ऐसा काम नहीं करते हैं तो हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को करने में थोड़े से लापरवाह माने जाएंगे। ये सेंटेंस का मतलब है। तो एमिस का मतलब इनअप्रोप्रिएट और रीमिस का मतलब केयरलेस।
आगे हम देखते हैं फॉर्मेंट, काफ़ी कॉमन वर्ड है। फॉर्मेंट का मतलब है किसी, किसी चीज़ को, किसी, किसी व्यक्ति को या किसी इशू को उकसाना, उसको इंसाइट करना या उसको इंस्टिगेट करना, ठीक है, उसको हम बोलते हैं फॉर्मेंट। इंस्टिगेट और स्टिर अप एन अनडिजायरेबल और वायलेंट सेंटीमेंट और कोर्स ऑफ एक्शन। किसी भीड़ को उकसा देना, किसी सेंटीमेंट को उकसा देना, किसी चीज़ को इनकरेज करना, उसको हम बोलते हैं फॉर्मेंट। और यहाँ पर ये एग्जाम्पल सेंटेंस आप देख सकते हैं, they accused him of fomenting political unrest. Political जो अनरेस्ट था, जो पॉलिटिकल अशांति थी, अनरेस्ट का मतलब होता है अशांति, उसको उन्होंने उकसाया, इस चीज़ का उनके ऊपर आरोप लगा हुआ था। एक्यूज का मतलब होता है आरोप लगना। Iran has accused a prominent American academic it imprisoned two weeks ago of conspiring to foment a velvet revolution there. एक वेलवेट रेवोल्यूशन को कंस्पायर किया उन्होंने, उसको फोमेंट किया। तो ये सेंटेंस का मीनिंग है। और यदि आप इसके सिनोनिम देखें तो इंस्टिगेट, इंसाइट, प्रवोक, ये भी एक अच्छा वर्ड है। प्रवोक का मतलब उकसाना होता है। एजिटेट, किसी को उत्तेजित कर देना। एक्साइट, स्टिर अप, ये फ्रेजल वर्ब है स्टिर अप। और विप अप, विप का मतलब कोड़ा मारना होता है किसी व्यक्ति में, तो विप अप का मतलब होता है किसी व्यक्ति, किसी चीज़ को इनकरेज करना, उसको, उसको इंसाइट करना। Whip up, arouse, inspire, encourage, urge, actuate और इनिशिएट, ठीक है, एक्चुएट भी एक अच्छा वर्ड है, एक्चुएट। और ये है फ्रेजल वर्ब ट्रिगर ऑफ, ठीक है, स्पार्क ऑफ, किंडल, ये एक वर्ड है, ब्रिंग अबाउट और टच ऑफ, इन सभी का मतलब है स्पार्क ऑफ करना, किसी को, किसी को उकसाना या इनकरेज करना। और ये है इसके एंटोनिम, जैसे डिटर का मतलब होता है किसी चीज़ को डिस्करेज करना या रोकना, रिप्रेस करना मतलब दबा देना, डिस्करेज करना, डैम्पन <coughs> और ट्रैंक्विलाइज। ट्रैंक्विलाइज का मतलब होता है शांत करना किसी चीज़ को, डैम्पन का मतलब ये शांत करना, रिप्रेस का मतलब दबा देना, डिटर का मतलब डिस्करेज करना। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं यहाँ पर। और टच ऑफ का मतलब होता है किसी चीज़ को इंसाइट करना, उकसाना, bring about, kindle, spark off. तो ये सारे वर्ड हैं। मिनियन का मतलब क्या है? मिनियन का मतलब एक ऐसा डिपेंडेंट व्यक्ति है या एक ऐसा सर्वेंट जैसा व्यक्ति है जो काफ़ी इंफीरियर है और अनइम्पॉर्टेंट है, ठीक है, इसको हम बोलते हैं मिनियन। आ फॉलोअर और underling of a powerful person, specially a servile और अनइम्पॉर्टेंट वन। एक पावरफुल व्यक्ति का एक पैरासाइट जैसा एक व्यक्ति, एक सर्वेंट जैसा एक व्यक्ति जो पूरी तरह उस पर डिपेंडेंट है, उसको हम बोलेंगे minion. He gets oppressed minions like me to fob them off. Fob them off का मतलब है किसी व्यक्ति को आ, आ, नीचा दिखाना या उसको डिस्करेज करना, उसको हम बोलते हैं फॉब देम ऑफ, ठीक है। तो ये है इसके सिनोनिम्स। अंडरलिंग, हेंचमैन, हेंचमैन भी एक अच्छा वर्ड है। हेंचमैन का मतलब होता है एक चापलूस व्यक्ति और उसकी हाँ में हाँ मिलाने वाला व्यक्ति, उसको हम बोलते हैं henchman. Flunky, lackey, hanger on, ये एक अच्छा वर्ड है, हैंगर ऑन, ठीक है। तो ये सारे वर्ड हैं इसमें। और इसका सिनोनिम क्या होगा? Follower, gopher, dependent, sycophant, toady, puppet and parasite. तो इसमें एक तो गोफर काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है। गोफर का मतलब भी मिनियन है, साइकोफेंट का मतलब सिकोफेंट भी बोलते हैं इसको, सिकोफेंट इसका मतलब है चापलूस। टोडी ये भी एक इंपॉर्टेंट वर्ड है, पपेट और पैरासाइट ये मिलते जुलते वर्ड हैं। और इसका एंटोनिम होगा सुपीरियर, लीडर या मास्टर। फॉब ऑफ का मतलब आप नीचे देख सकते हैं, देख सकते हैं to cheat someone by substituting something spurious और इंफीरियर, ठीक है। फॉब ऑफ, पाम ऑफ, ये फ्रेजल वर्ब मैंने यहाँ पर इसलिए दिए हैं क्योंकि बैंकिंग एग्जाम में फ्रेजल वर्ब को पूछा जा रहा है इस समय, और करेंटली ये फ्रेज रिप्लेसमेंट में काफ़ी आते हैं। तो फॉब ऑफ का देखिए, पाम ऑफ का मतलब आप देख सकते हैं। तो सारे फ्रेजल वर्ब मैं ज़्यादा से ज़्यादा इसमें यूज़ कर रहा हूँ। नेक्स्ट वर्ड हम देखते हैं रिमॉन्स्ट्रेट का मतलब होता है प्रोटेस्ट करना, किसी चीज़ का, किसी व्यक्ति का विरोध करना, रिप्रो, रिप्रोचफुल तरीके से या फोर्सफुल तरीके से। डिमॉन्स्ट्रेट, ठीक है। वैसे डिमॉन्स्ट्रेट भी वर्ड होता है, डिमॉन्स्ट्रेट का मतलब होता है प्रदर्शन करना और रिमॉन्स्ट्रेट का मतलब होता है विरोध करना, प्रोटेस्ट करना। He turned angrily to remonstrate with him. He got angry when I politely remonstrated with him about littering. ठीक है, लिटरिंग मतलब कूड़ा करकट। तो रिमॉन्स्ट्रेट का मतलब प्रोटेस्ट, कंप्लेन, और इसमें एक इंपॉर्टेंट वर्ड है एक्स पॉस्टुलेट। एक्स पॉस्टुलेट का मतलब है रिमॉन्स्ट्रेट या प्रोटेस्ट करना, एक्स पॉस्टुलेट। और यदि आप विरोध नहीं करते हैं तो आप किसी चीज़ को सैंक्शन करेंगे, एग्री, सैंक्शन और अप्रूव, ये हैं इसके एंटोनिम। रिमॉन्स्ट्रेट मतलब प्रतिरोध करना या विरोध करना। ईग्रीजियस, ईग्रीजियस का मतलब होता है कोई भी चीज़ बहुत ही ज़्यादा खराब या बेकार या शॉकिंग है, उसको हम बोलते हैं ईग्रीजियस। तो यहाँ पर ये एग्जाम्पल सेंटेंस आप देख सकते हैं, ये तीन एग्जाम्पल सेंटेंस हैं। These are the examples of egregious abuses of copyright. This is an egregious example of political bias. Bias हम बोलते हैं भेदभाव को, अब्यूजेस हम किसी भी चीज़ को, कोई भी डिस्पैरिटी है, कोई भी असमानता है या कोई भी गलत चीज़ है तो उसको भी हम बोलते हैं अब्यूजेस, या किसी चीज़ का उल्लंघन है उसको भी हम अब्यूजेस में ही काउंट करते हैं। The students theme was marred by a number of egregious errors in spelling. Errors spelling में चूंकि काफ़ी एरर्स थी इसलिए उनका जो परफॉर्मेंस थी वो ख़राब हो गई।
ईग्रीजियस का सिनोनिम होगा ऑफुल और टेरेबल और एंटोनिम होगा प्लीजेंट। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है। नेक्स्ट वर्ड हम देखते हैं इंसिनुएट। इंसिनुएट का मतलब होता है किसी चीज़ को इनडायरेक्टली सजेस्ट करना या हिंट देना, इनडायरेक्टली, सटल तरीके से। He was insinuating that she slept her way to the top. एक अच्छा सेंटेंस है। I insinuated that I did not like his wife. इशारा करना या हिंट देना इनडायरेक्ट तरीके से, उसका मतलब होता है इंसिनुएट। और सिनोनिम इसका होगा imply, suggest, hint, intimate, whisper, indicate, convey, ये सारे हैं इसके सिनोनिम। और एल्यूड भी होता है इसका, एल्यूड भी एक काफ़ी अच्छा वर्ड है, एल्यूड, तो ये भी इससे मिलता जुलता वर्ड है। इसके एंटोनिम होंगे विदहोल्ड, कंसील, कंसील का मतलब होता है हाइड या छुपाना, ठीक है, और डिक्लेयर। तो ये इसके एंटोनिम्स हैं। टेरी का क्या मतलब है? टेरी का मतलब है किसी चीज़ में देर करना या लिंगर करना या उसको डिले करना, उसको हम बोलते हैं टेरी। और टेरीड और टेरिंग ये इसके वर्ब फॉर्म है। देखिए इसके सिनोनिम होंगे टेम्पोराइज, किसी चीज़ को डिले करना, और सोजर्न, ये एक इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको आप देख सकते हैं। टेम्पोराइज इसका मतलब है डिले करना, ठीक है। स्टे पुट, पुट ऑफ का मतलब भी टालना होता है, पुट ऑफ, पोस्टपोन करना। लॉयटर और लिंगर, ठीक है, टालना, किसी काम को रोके रखना। और यहाँ पर मैंने कुछ फ्रेजल वर्ब भी लिए हैं। गूफ अराउंड, गूफ अराउंड का मतलब ही होता है टालना और स्टिक अराउंड, ठीक है। और एंटोनिम होंगे इसके कंटिन्यू करना, एडवांस करना या जल्दी जल्दीबाजी में कोई काम को करना, हरी। तो ये हैं इसके सिनोनिम्स और ये हैं नीचे वाले इसके antonyms. Tarry with us a while, हमारे साथ कुछ देर के लिए थोड़ा रुकिए। और सेकंड सेंटेंस है, upon seeing the sun beginning to sink in the sky we realise we had tarried too long on the summit of the mountain. जब हमने देखा कि सूरज डूबने लगा तो हमने ये रियलाइज़ किया कि हमने माउंटेन की समिट पर, मतलब माउंटेन की पीक पर कुछ ज़्यादा ही समय बिता दिया था, कुछ ज़्यादा ही हमने डिले कर दिया था। तो टेरी का मतलब होता है डिले करना और इसका एंटोनिम होगा हरी या कंटिन्यू या एडवांस। रिफ्रैक्टरी का मतलब है किसी चीज़ को, किसी चीज़ का अनमैनेजेबल होना। कोई भी चीज़ यदि जिद्दी है या अनमैनेजेबल है या कंट्रोल में नहीं आ रही है तो उसको हम बोलते हैं refractory. His refractory pony, pony का मतलब एक्चुअली जो चोटी होती है बालों की उसको बोलते हैं। और स्टबर्न या अनमैनेजेबल इसका मतलब है रिफ्रैक्टरी, काफ़ी अच्छा वर्ड है। ऑब्स्टिनेट का मतलब होता है जिद्दी, स्टबर्न का मतलब जिद्दी, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारे वर्ड आप देख सकते हैं, इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड मैंने लिए हैं। एक परवर्स एक इंपॉर्टेंट वर्ड है, तो ये परवर्स को आप देख सकते हैं, ये SSC में कई बार आया है।
और इंट्रैक्टेबल भी एक अच्छा वर्ड है, इंट्रैक्टेबल ये भी इंपॉर्टेंट वर्ड है, जिसको आप कंट्रोल नहीं कर सकते, जिसको मैनेज नहीं कर सकते, उसको हम बोलेंगे इंट्रैक्टेबल। और परवर्स का भी वही मतलब है, ठीक है। तो ये सारे इसमें इसके मीनिंग हैं। और नीचे इसके एंटोनिम्स दिए हैं, प्लेसिड, मैनेजेबल, ओबीडिएंट, ये इसके एंटोनिम्स हैं। ईग्रेस का मतलब होता है एग्जिट करना, कहीं से निकलना, उसको हम बोलते हैं ईग्रेस, ठीक है। और एंट्री इसका एंटोनिम होगा। The action of going out of और leaving a place, direct means of access and egress for passengers, मतलब एक्सेस और ईग्रेस उल्टे वर्ड हैं। एक्सेस का मतलब पहुंचना, ईग्रेस का मतलब निकलना। और सिनोनिम इसके होंगे डिपार्चर, एग्जिट, ये सारे सिनोनिम होंगे, एक्सोडस, और एंट्री इसका एंटोनिम होगा। यहाँ पर हम इस वर्ड, ये सारे वर्ड मैंने जो अभी एक्सप्लेन किए हैं इन वर्ड का, और पिछले वीडियोस में मैंने कुछ वर्ड एक्सप्लेन किए थे, तो उन वर्ड को हम यहाँ पर रिवाइज करेंगे। रीमिस का मतलब होता है केयरलेस, ठीक है। रीमिस का मतलब होता है केयरलेस, एमिस का मतलब होता है इनएप्रोप्रिएट या जो चीज़ सही नहीं है। अब देखिए इनेप्ट और इनेप्ट दो दिए हैं, एक ए वाला है और एक ई वाला है, ठीक है। ई वाले का मतलब होता है जिसमें एफिशिएंसी नहीं है, ई को आप एफिशिएंसी से याद कर सकते हैं। इनेप्ट का मतलब होता है अनस्किलफुल, जिसमें एफिशिएंसी नहीं है, और इनेप्ट का मतलब होता है इनएप्रोप्रिएट। इंसिनुएट का मतलब होता है इशारा करना या हिंट देना, ठीक है। ईग्रेस का मतलब होता है एग्जिट या डिपार्चर। फॉर्मेंट का मतलब हमने काफ़ी डिटेल में पढ़ा है अभी। फॉर्मेंट का मतलब होता है एक्साइट करना किसी को या इंसाइट करना या किसी को उकसाना, उसको हम बोलते हैं फॉर्मेंट। मिनियन एक फॉलोअर होता है, एक डिपेंडेंट व्यक्ति होता है, पैरासाइट भी इसको हम बोल सकते हैं। डिमॉन्स्ट्रेट का मतलब होता है विरोध करना, रिमॉन्स्ट्रेट, ठीक है। रिफ्रैक्टरी का मतलब होता है कोई भी ऐसी चीज जो मैनेजेबल नहीं है या जिद्दी है। पेरोकियल का क्या मतलब है? नैरो माइंडेड, इसका मतलब है पेरोकियल का नैरो माइंडेड। प्रोडिगल का मतलब वेस्टफुल, किसी चीज को वेस्ट करने वाला व्यक्ति, उसको हम बोलेंगे प्रोडिगल। डिसमल का मतलब डिसअपॉइंटिंग, निराशाजनक। कैथोलिक, ब्रॉड माइंडेड, ये पेरोकियल का उल्टा है कैथोलिक। इक्विवोकल का क्या मतलब है? जिसके दो मीनिंग निकलते हैं उसको हम बोलेंगे इक्विवोकल, मतलब एम्बिगुअस कोई चीज है या अनक्लियर कोई चीज है तो उसको हम बोलेंगे इक्विवोकल। क्लैंडेस्टाइन का मतलब होता है सीक्रेट। अनकैनी का मतलब कोई अजीब सी चीज या रहस्यमय कोई चीज, उसको हम बोलेंगे अनकैनी। अपिश का मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो थोड़ा सा घमंडी है कोई या कुछ ज़्यादा ही सेल्फ असर्टिव है, उसको हम बोलेंगे अपिश।
पेनल्टीमेट का मतलब है सेकंड लास्ट, पेनल्टीमेट, ठीक है। इम्पॉर्चून का मतलब किसी व्यक्ति को हैरास करना या पेस्टर करना या परेशान करना, उसको हम बोलेंगे इम्पॉर्चून। इम्पीटस एक ऐसा व्यक्ति होता है जो रेस्टलेस होता है या इम्पल्सिव होता है, इम्पीटस। ससेप्टेबल, जिसको इम्प्रेस या जिसको इन्फ्लुएंस किया जा सकता है उसको हम बोलेंगे ससेप्टेबल। सस्पिशियस का मतलब होता है डाउटफुल, और वल्नरेबल का मतलब भी वही है जिसको, जिसको, जिसके ऊपर किसी चीज़ का इफेक्ट हो सकता है उसको हम बोलेंगे वल्नरेबल। रेपेसियस का मतलब होता है ग्रीडी, रेपेसियस। डेराइट का मतलब हंसी उड़ाना किसी व्यक्ति की। डेट्रीमेंटल का मतलब होता है हार्मफुल। रैम्पेंट का मतलब होता है वाइड स्प्रेड। तो सारे वर्ड यहाँ पर मैंने आपको रिवाइज कराए हैं। इस वर्ड, इस वीडियो क्लास को आप दो या तीन बार देखेंगे तो सारे वर्ड आपको ये अच्छे तरीके से याद हो जाएंगे। यहाँ पर आप अपना कुछ फीडबैक देना चाहते हैं या मुझसे कुछ सपोर्ट लेना चाहते हैं तो इस फ़ोन नंबर पर मुझसे आप बात कर सकते हैं, और मेरा ईमेल आईडी भी है, इसके थ्रू आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। यदि आप ऑनलाइन मॉक टेस्ट सीरीज़ लेना चाहते हैं तो इस वेबसाइट से आप ले सकते हैं, और English Advantage ग्रुप ये फेसबुक पर है, इसको भी आप ज्वाइन करें ताकि आपको सारे नोटिफिकेशंस मिलते रहें। So thank you very much for watching this video. Thank you.